Hello guys, welcome again. आज हम शेयर करने वाले हैं पेज डिज़ाइन जिसको हम इस फैब्रिक से बनाएंगे। kurti हमारी ऑलरेडी स्टिच है और ये फैब्रिक हमारा मैचिंग फैब्रिक है kurti के अकॉर्डिंग। तो पेज बनाने के लिए हमें फ्यूज़ पेपर की ज़रूरत पड़ेगी और साथ ही में हमें पेस्टिंग की ज़रूरत पड़ेगी। पेचिंग में हम काइट शेप देंगे जो हम पे-, पेस्टिंग पर कट करेंगे। इस तरह की पेचिंग आप किसी भी अपनी रेगुलर kurti या ओल्ड kurti पर बना सकते हैं और उसको न्यू लुक दे सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही में घंटी के आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली हमारी सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पेस्टिंग लेंगे। पेस्टिंग के इस कॉर्नर से हम मेजर करेंगे काइट को, जो हम फोर इंच पर लेंगे और मार्क करेंगे। इसी तरह से दूसरे साइड से भी हम फोर इंच पर मार्क करेंगे। यहाँ से भी हम फोर इंच लेंगे आगे की तरफ और इसको हम एक स्क्वायर पीस में मार्क कर लेंगे। इसके बाद हम इस कॉर्नर से एक से सवा इंच आगे बढ़ेंगे इस तरह से और नीचे से स्ट्रेट लाइन बनाएंगे। अब इसी लाइन पर हम इसको कट करेंगे। अगर आप चाहें तो ये कटिंग आप पहले पेपर पे कर सकते हैं, उसके बाद पेपर फॉर्म पे ड्रॉ कर सकते हैं। इस तरह से कट करने के बाद हम दूसरी काइट कट करेंगे, जो मैं दूसरे तरह से कट करना बताऊंगी। पेस्टिंग को एक कॉर्नर से इस तरह से फोल्ड करेंगे कोन शेप में। उसके बाद हम इस कॉर्नर से 3.5 इंच पर मार्क करेंगे। ये मैं हाफ इंच छोटी काइट बना रही हूँ पहली वाली काइट से, क्योंकि मैंने पहले फोर इंच पर मार्क किया था। तो यहाँ से भी मैं दोनों तरफ से 3.5 इंच पर मार्क करूँगी और नीचे इस कॉर्नर से उसी तरह से मैं एक से सवा इंच आगे बढ़ूँगी और नीचे की लाइन को स्ट्रेट कर दूँगी। अब इसी मार्किंग के अकॉर्डिंग हम काइट को कट करेंगे। इसी तरह से मैंने ये तीसरी काइट भी कट की है। इसका साइज़ मैंने 2.5 रखा है दोनों तरफ से। तीनों काइट का साइज़ आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, कम या ज़्यादा। इसके बाद हम तीनों काइट को फैब्रिक पर पेस्ट करेंगे। फैब्रिक पर पेस्ट करने के लिए हमें फैब्रिक को रॉन्ग साइड को ऊपर की तरफ रखना है। ये फैब्रिक की रॉन्ग साइड है और ये पेस्टिंग की स्टिकी साइड है जहाँ से पेस्टिंग चिपकती है। तो सभी काइट्स को हम इसी डायरेक्शन में रखेंगे।
तीनों काइट के बीच में हमें इक्वली गैप रखना है यहाँ से और इसको हम आयरन की हेल्प से फैब्रिक पर पेस्ट कर लेंगे पहले। आयरन से अच्छे से पेस्ट करने के बाद हम इस पर पेपर फॉर्म रखेंगे। इस तरह से ये पेपर फॉर्म की पेस्टिंग साइड है, इसको हम इस तरह से रखेंगे और इस पर भी हम उसी तरह से आयरन करेंगे ताकि ये फ्यूज़ पेपर पेस्टिंग और फैब्रिक पर स्टिक हो जाए अच्छे से। इसके बाद हम काइट के चारों तरफ से हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए कट करेंगे। इसको करने के बाद हम यहाँ दोनों साइड के कॉर्नर्स में कट लगाएंगे ताकि हमारा फैब्रिक यहाँ अच्छे से फोल्ड हो जाए और इस पर हम इसी तरह से आयरन करेंगे। सभी कॉर्नर्स को अच्छे से अंदर की तरफ हम फोल्ड करेंगे और उस पर आयरन करेंगे और तीनों काइट को हम सेम इसी तरह से कंप्लीट करेंगे। तीनों काइट हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। ये काइट की रॉन्ग साइड है जो एक्स्ट्रा कपड़ा हमने अंदर फोल्ड किया था और ये काइट के फ्रंट लुक है। इसके बाद हम काइट्स को kurti पर लगाने के लिए पहले मार्किंग करेंगे। ये हमारी ऑलरेडी स्टिच हुई हुई kurti है और ये kurti का फ्रंट है जहाँ पर हमें काइट लगानी है। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग काइट को प्लेस कर सकते हैं और पेस्ट कर सकते हैं। मैं इस तरह से लगाऊंगी तो मुझे यहीं पर मैं मार्क कर लूँगी और यहाँ से मैं स्टिच करूँगी काइट को जो हमारी kurti से पेस्ट हो जाएगी। काइट को पेस्ट करने के लिए हमें मार्किंग की है तो वहीं पर हम रखेंगे और काइट के किनारे पर हम एक कवर स्टिच करेंगे और ये स्टिच हम फिनिशिंग से करेंगे क्योंकि ये हमारी फाइनल स्टिच है। आप चाहें तो इसके सेंटर में एक रफ स्टिच कर सकते हैं।
इसके बाद हम यहाँ पर डोरी लगाएंगे जो हमने ऑलरेडी स्टिच कर रखी है। ये फैब्रिक टाजल हमने दूसरे सिरे पर लगाए हैं और एक सिरा हम काइट के नीचे रखेंगे हाफ इंच अंदर करके, ताकि ये काइट का लुक प्रॉपर दे। डोरी बनाने की वीडियो मेरे चैनल पर ऑलरेडी अवेलेबल है, आप चाहें तो वहां से जाकर चेकआउट कर सकते हैं। काइट को पेस्ट करते हुए ध्यान रहे kurti का फैब्रिक अंदर की तरफ लूज़ ना हो, तो फैब्रिक को अच्छे से बाहर की तरफ हम खींचते हुए स्टिच को कंप्लीट करेंगे। इसी तरह से हम दूसरी काइट भी लगाएंगे और यहाँ पर हम सेम उसी तरह से डोरी भी लगाएंगे जैसे हमने पहले लगाई थी। इसके बाद हम तीसरी काइट लगाएंगे यहाँ पर और इसको भी हम उसी तरह से कंप्लीट करेंगे जैसे हमने पहले की है ये वाली। तीनों काइट्स हमारी लग चुकी हैं। ये इसका फाइनल लुक है, रेडी लुक है इसका। ये डोरी का लुक है। आप चाहें तो इसको स्ट्रेट करके एक सेंटर में स्टिच करें ताकि ये बिल्कुल स्ट्रेट रहे डोरी, अगर आपको पसंद है। और अगर आप चाहें तो इसको थोड़ा सा तिरछा करके वेव की तरह कर सकते हैं स्टिच यहाँ पर सेंटर में, और इसको इस तरह से फ्री भी छोड़ सकते हैं जैसा आपको अच्छा लगे वैसा। तो रेडी है हमारी kurti.